नमस्कार दोस्तों, अभी हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं आईपीएल के आठवें मैच के बारे में, जो कि खेला जाएगा Rajasthan Royal versus Punjab Kings के बीच में। इसकी हम लोग यहाँ पे काफी ज्यादा डीपली बात करेंगे। दोस्तों दोनों टीमों ने अपना जो फर्स्ट फर्स्ट मुकाबला है उसे यहाँ पे ऑलरेडी खेल लिया और दोनों टीमें अपना फर्स्ट फर्स्ट मुकाबला काफी शानदार तरीके से विन करके आ रही है। तो अभी हम लोग यहाँ पे एनालिसिस करेंगे कि कौन सी टीम इस मैच को जीतने वाली है, किस टीम के यहाँ पे विनिंग चांसेस ज्यादा है। दोनों टीमों को मैं आपको बहुत डीपली कंपेयर करके बताऊंगा। प्लस इस मैच के लिए कौन से प्लेयर ट्रम्प प्लेयर रहेंगे, चार ऐसे प्लेयर आप लोगों के लिए लेके आया हूँ जिनको पूरी दुनिया इग्नोर कर रही है। और आपको बता दूं, जो हमारे ट्रम्प प्लेयर होते हैं ना, उनकी एक्यूरेसी आपको 90 से 95% बहुत अच्छी आपको मिलेगी, क्योंकि उन प्लेयरों के पीछे एक लॉजिक होता, एक कैलकुलेशन होता, और जो टीम मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराऊंगा वो भी आपको कैलकुलेशन पे बेस्ड मिलेगी। तो फ्रेंड्स वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा वीडियो को आप लोग लास्ट तक वॉच करना। वीडियो दोस्तों अगर आपको पसंद आता है ना तो लास्ट में जाके एक लाइक आप लोग वीडियो को जरूर से कर देना। और दोस्तों फाइनल टीम के लिए आप लोग टेलीग्राम को भी याद से ज्वाइन कर लेना। लिंक टेलीग्राम का आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स, टॉप के comment दोनों जगह आपको मिल जाएगा, वहां से जाके आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो। अब सबसे पहले बात करेंगे टीम कंपेरिजन की। तो यहाँ पर अगर आप लोग टीम कंपेयर करोगे तो यहाँ पे जो राजस्थान रॉयल्स की टीम है, इनके थोड़ा सा जो विन करने के चांस ज्यादा है पंजाब किंग्स से, ठीक है। जो राजस्थान रॉयल्स की टीम है इनके 55% यहाँ पे विनिंग चांसेस है, और जो यहाँ पे पंजाब किंग की टीम है इनके यहाँ पे 45% विनिंग चांसेस है। ऐसा हम लोग किस बेस पे कह रहे हैं, रिसेंट फॉर्म तो दोनों टीमों की एक जैसी है, दोनों टीमें विन करके आ रही है। और इससे पहले लास्ट सीजन का रिकॉर्ड देखोगे तो वहां पे भी आपको दोनों टीमों का रिसेंट फॉर्म एक जैसा ही आपको मिलेगा। लेकिन हेड टू हेड बैटल की तरफ आप, आप लोग आओगे ना तो फ्रेंड्स यहाँ पे टोटल जो है चौबीस बार दोनों टीमें आपस में टकरा चुकी है, जहाँ पे राजस्थान रॉयल्स चौदह बार जीती है और यहाँ पे जो दूसरी टीम है वो फ्रेंड्स यहाँ पे दस, यानी पंजाब किंग की टीम यहाँ पे दस बार जीती है, ठीक है। एवरेज स्कोर भी देखो यहाँ पे जो है और राजस्थान रॉयल्स का ज़्यादा है 173, पंजाब किंग का 170 है। मैक्सिमम रन भी यहाँ पे देखो फ्रेंड्स किसका ज़्यादा है, यहाँ पे सिंपली राजस्थान रॉयल्स का ज़्यादा है। भले मिनिमम रन में यहाँ पे थोड़ा सा बीट कर लेती है कौन सी टीम, पंजाब किंग की टीम, इनका यहाँ पे मिनिमम रन में थोड़ा सा ज़्यादा स्कोर है, ठीक है। तो हेड टू हेड के बेस पे आप लोग यहाँ पे कह सकते हो कि थोड़ा सा जो विनिंग चांसेस है वो यहाँ पे राजस्थान रॉयल्स के ज़्यादा रहेंगे, यानी कि छः पाँच का आप लोग कॉम्बिनेशन बना रहे हो तो छः प्लेयर आप लोग सिंपली राजस्थान रॉयल्स की तरफ से और पांच प्लेयर आप लोग पंजाब किंग की तरफ से पिक करके चल सकते हो। वन साइडेड ये मैच नहीं होगा, क्लोज फाइट वाला मैच होगा और इस क्लोज फाइट में थोड़ा सा जो ज़्यादा विनिंग चांसेस है वो राजस्थान रॉयल्स के यहाँ पे रहेंगे, ठीक है। दोस्तों अभी हम लोग यहाँ बात करेंगे पिच के बारे में, लेकिन उससे पहले आज के गिवे के बारे में बात करेंगे जो कि आपको मिलेगा कुबेरा फैंटेसी ऐप के ऊपर। ऐप का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स, टॉप के comment दोनों जगह आपको मिल जाएगा, वहां से जाकर आप लोग ऐप को डाउनलोड कर सकते हो और इस ऐप के ऊपर आपको पूरे बीस हजार रुपए का गिवे मिलेगा, ठीक है। गिवे में आप लोग फ्री में तीन टीमें लगा सकते हो। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आप लोग जैसे लिंक से डाउनलोड करोगे तो आपको एक सौ बीस रुपए का ज्वाइनिंग बोनस भी मिलेगा, जिसमें बीस रुपए रियल कैश है। इन बीस रुपए को आप लोग ना पूरा का पूरा यहाँ पे यूज कर सकते हो, किसी भी लीग में आप लोग इन बीस रुपए को पूरा इन्वेस्ट कर सकते हो। बाकी फ्रेंड्स आज की जो हमारी डुओ पिक रहेगी, बहुत ही कमाल का फीचर है इस ऐप का। यहाँ पे क्या होता है देखो, सबसे पहले आपके सामने क्लासिक फैंटेसी खुलेगा, इसी के जस्ट बगल में डुओ दिख रहा, डुओ में आपके सामने ये पांच पांच प्लेयर आएंगे, ठीक है। इनमें से आपको क्या करना, एक एक प्लेयर चूज करना। दोनों ऊपर नीचे देखो, मैंने यहाँ पे ऊपर ट्रेंट बोल्ट को लिया, नीचे फ्रेंड्स अर्शदीप सिंह, ट्रेंट बोल्ट, इन दोनों में से आप लोग किसी एक के साथ यहाँ पे जा सकते हो। वैसे ट्रेंट बोल्ट मुझे बहुत अच्छी चॉइस दिख रही है, तो आप लोग डुओ में ट्रेंट बोल्ट के साथ यहाँ पे जाके अच्छा खासा आप लोग भी विन कर सकते हो। अपने अकॉर्डिंग में कोई और प्लेयर आपको दिख रहा तो आप लोग उसको भी ले सकते हो। बहुत ही शानदार एप्लीकेशन है, हाईली बोनस का यूज भी यहाँ पे होता है, प्लेटफॉर्म चार्ज बहुत कम है। और फ्रेंड्स यहाँ पे जो है इंस्टेंट कैश विड्रॉ, कस्टमर सपोर्ट भी आपको अच्छा खासा मिल जाएगा। बेंगलुरु में इनका हेड ऑफिस है, साउथ साइड की ऐप है, बहुत ही कमाल का भी वर्क कर रही है। एक बार खेल कर देखिए आपको मजा आ जाएगा। इसके डुओ से ना मैं पर्सनली हर दिन लाखों विन कर रहा हूँ। प्रूफ सारे के सारे टेलीग्राम के ऊपर जाके देख देख लो आप लोग कि डुओ की जो मेरी विनिंग्स होती कैसी होती है, आपको टेलीग्राम के ऊपर पता चल जाएगा। पिच की बात करेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पे सारसपरा और क्रिकेट स्टेडियम गुवाहाटी में ये मैच होने वाला। गुवाहाटी में जो बेसिकली आपको चीज़ें देखने को मिलेगी, एक तो यहाँ पे बैटिंग अच्छी होती है, फर्स्ट इनिंग का ऑन एंड स्कोर 153 है, सेकंड इनिंग का 142 है। चेजिंग यहाँ पे इजी रहेगा क्योंकि यहाँ पे ड्यू फैक्टर यहाँ पे वर्क करेगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे मैंने कहा कि यहाँ पे जो है dew can play role later, ठीक है, यानी कि बाद में जो है आपको यहाँ पे ड्यू आती दिखेगी और ड्यू के चक्कर में क्या होगा, जो टीम चेंज करेगी ना उसको यहाँ पे हेल्प मिलेगी। लास्ट के जो 10 मैच हुए यहाँ पे आईपीएल में, उसमें आप लोगों ने क्या देखा, 38 विकेट पेसर ने, पैंसठ विकेट स्पिनर ने, यानी कि स्पिनरों का यहाँ पे दबदबा रहता है। स्पिन टू विन फॉर्मूला यहाँ पे चल सकता, तो स्पिनरों को आपको टीम में लेना ही लेना। आप लोग चाहो स्पिनरों को तो कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, क्योंकि स्पिनरों का रिकॉर्ड यहाँ पे बहुत अच्छा है गुवाहाटी के इस ग्राउंड पर, ठीक है। तो दोस्तों ये चीज़ आपको ध्यान देनी, बस ये दो तीन चीज़ें ही ध्यान देनी पिच के बारे में, ज़्यादा कुछ आपको नहीं देखना। वेदर थोड़ा बहुत बारिश के चांसेस है, वैसे फ्रेंड्स आपको यहाँ पे जो है लाइट फॉग भी आपको देखने को मिलेगी और वैसे वेदर उतना ज़्यादा इंपैक्ट करेगा भी नहीं यहाँ पे, मैच आपको कंप्लीट होता दिख जाएगा, ठीक है। बाकी कोई फर्दर अपडेट आएगी वेदर की तो मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर दे दूंगा। पंजाब किंग की प्रोबेबल इलेवन की बात करेंगे, शिखर धवन ओपन करेंगे प्रभ सिमरन सिंह के साथ, ठीक है। Bhanuka Rajapaksa first down, Jitesh Sharma second down और Sikandar Raza third down, then फिर पे शाहरुख खान आएंगे, Sam Curran, Harpreet Brar, Nathan Ellis, Rahul Chahar, Arshdeep Singh. ये प्रोबेबल इलेवन आपको देखने को मिलेगी पंजाब किंग की। और फ्रेंड्स अगर आपको इनका रिसेंट स्टेट्स देखना तो धवन का पैंतीस का एवरेज है यहाँ पे आईपीएल में, पहले मैच जब फोर्टी रन बनाए तो अच्छी फॉर्म में, आप लोग धवन के साथ तो डेफिनेटली जाना। प्रभ सिमरन सिंह फ्रेंड्स इनका रिसेंट फॉर्म देखोगे तो रिसेंट फॉर्म यार इनका तगड़ा है, ठीक है। देखो इन्होंने जो इससे पहले जो सीरीज खेली है sixty four, eighty पे not out, seventy four, twenty three पे not out, तो बहुत अच्छी फॉर्म में थे ये इससे पहले और अभी भी अंडर रेटेड है। आईपीएल में भले देखो ग्यारह का एवरेज रखते हैं, लेकिन इससे पहले जो सीरीज हुई थी ना वहाँ पर प्रभ सिमरन सिंह ने बहुत अच्छी अच्छी इनिंग्स खेली है। आप यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। ये चीज़ मैंने इसके लिए लिखी है कि आप लोग इनके ऊपर थोड़ा फोकस करो, ओपन करेगा बंदा और किसी मैच में आप लोग के लिए गेम चेंजर प्लेयर साबित हो सकता है। भानुका राजपक्षे पहले ही मैच में आते ही फिफ्टी लगा लिए, वैसे छब्बीस के एवरेज रखते हैं आईपीएल में, ठीक ठाक प्लेयर है, आपको टीम में लेना ही लेना। सीबीसी भी कर सकते हो। सिकंदर रजा फ्रेंड सोलह रन प्लस एक विकेट पहले मैच में, एक ही मैच अभी तक आईपीएल का खेला है। बाकी जितेश शर्मा है, इन्होंने इक्कीस रन बनाए, उनतीस का एवरेज रखते हैं फ्रेंड्स, ये भी आईपीएल में ठीक ठाक प्लेयर है। शाहरुख खान फ्रेंड्स कुछ खास करते नहीं आईपीएल में, तो इग्नोर ही करके चलना। सैम करन इंपॉर्टेंट नहीं है, लास्ट मैच के लिए छब्बीस रन बनाए। और फ्रेंड्स आपको बता दूं आईपीएल में तैंतीस मैचों में तैंतीस विकेट प्लस तीन सौ तिरसठ रन है। हरप्रीत बरार फ्रेंड्स पहले मैच में भले विकेट नहीं मिला लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं है, विकेट टेकर गेंदबाज हो सकते हैं, ठीक है। नाथन एलिस फ्रेंड्स छह मैच आईपीएल खेले, पांच विकेट निकाले। आईपीएल में वैसे अभी तक उतने ज़्यादा किफ़ायती साबित नहीं हुए, लेकिन आप लोग अदर फॉर्मेट में देखोगे तो बहुत अच्छे बॉलर है, बहुत अच्छी बॉलिंग कराते हैं। आईपीएल का उतना एक्सपीरियंस नहीं है लेकिन विकेट टेकर है, आप लोग ये चीज़ ध्यान देना, किसी मैच में गेम को पलट सकते हैं, ठीक है। राहुल चहर काफ़ी अच्छे बॉलिंग कराते हैं आईपीएल में, लास्ट में जो एक विकेट निकाला, इससे पहले छप्पन मैच आईपीएल के खेल चुके हैं, अट्ठावन विकेट निकाले। अर्शदीप सिंह पहले ही मैच आते तीन विकेट निकाले, अभी तो बहुत तगड़ी फॉर्म में चले अर्शदीप सिंह, टीम में लेना ही लेना, सीबीसी भी कर सकते हो, ठीक है। राजस्थान रॉयल्स की बात करेंगे, यहाँ पर जॉस बटलर ओपन करेंगे यशस्वी जायसवाल के साथ, Sanju Samson first down, Devdutt Padikkal second down, Shimron Hetmyer, then यहाँ पर Riyan Parag, Ravichandran Ashwin, Jason Holder, Trent Boult, Yuzvendra Chahal, K M Asif. ये प्रोबेबल इलेवन आपको राजस्थान रॉयल्स के देखने को मिलेगी। इनका recent stats and player IPL career देखना तो देख सकते हो यहाँ पे। जॉस बटलर पहले ही मैच में फिफ्टी फोर, यहाँ पे जो पहला मैच खेला ना राजस्थान रॉयल्स ने, बहुत अच्छी इन्होंने जो है वो यहाँ पे ओपनिंग की थी। फ्रेंड्स आपको बता दूं दोनों जो ओपनर थे दोनों ने फिफ्टी मारी थी। इसके अलावा यहाँ पे जो संजू सैमसन थी इन्होंने भी यहाँ पे पचपन रन बनाए थे, यानी कि तीन फिफ्टी इनकी टीम से यहाँ पे आई थी एक ही मैच। ये चीज़ बहुत कम देखने को मिलती है खासकर टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, तो काफ़ी गजब की यहाँ पे जो है ओपनिंग इन्होंने की है इस बार राजस्थान रॉयल्स ने, ठीक है। अब देखो यहाँ पे फ्रेंड्स फर्स्ट डाउन पे कौन आए थे, देवदत्त पडिक्कल, ठीक है। देवदत्त पडिक्कल नहीं चले लेकिन ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। इनका देखो छब्बीस का एवरेज है यहाँ पे आईपीएल में और कभी-कभी बहुत अच्छी इनिंग ये खेल लेते हैं, ठीक है। तो गेम चेंजर प्लेयर हो सकता है आप लोगों के लिए देवदत्त पडिक्कल, अभी जनता इग्नोर कर रही है लेकिन मेरे लिए ट्रंप बन सकते हैं, ठीक है। संजू सैमसन ने पहले मैच में पचपन रन बनाए, इससे पहले भी रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, आईपीएल में उनतीस का एवरेज रखते हैं। मुझे लगता है इस मैच में उतने ज़्यादा शायद से इंपॉर्टेंट ना हो, थोड़ा सा एवरेज रहता है, स्टार्टिंग में तो अच्छा करते हैं लेकिन धीरे धीरे इनका जो परफॉर्मेंस है वो डाउन होता रहता है। यह हम लोगों ने आईपीएल के लास्ट के तीन चार सालों में देखा है, ठीक है। सिमरन हेटमायर पहले मैच बाईस रन, इससे पहले इकतीस का एवरेज है आईपीएल में, तो आप लोग ले सकते हो इनको भी। रियान पराग फ्रेंड्स देखो कुछ खास किया नहीं, सत्रह का एवरेज है आईपीएल में, इग्नोर करके चलना। रविचंद्र अश्विन ये भी आईपीएल में यार मैंने कुछ खास इनको करते नहीं देखा, वैसे एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा, एक सौ चौरासी मैच आईपीएल के खेल चुके हैं, एक सौ अट्ठावन विकेट है और छः सौ अड़तालीस रन है, यानी कि रन भी कुछ खास नहीं है और विकेट भी एक आध कभी कभार निकाल लेते हैं और कभी कभी फ्रेंड्स यहाँ पर ज़्यादा विकेट भी निकाल लेते हैं। तो अभी क्या करना है आप लोग रविचंद्र अश्विन को थोड़ा सा ड्रॉप ही करके चलना, ठीक है। जेसन होल्डर इंपॉर्टेंट रहेंगे, विकेट टेकर है, डेथ में ओवर कराते तो आपको लेके चलना। उनचालीस मैच आईपीएल के लिए पचास विकेट यहाँ पे निकाले, विकेट टेकर है। ट्रेंट बोल्ट पहले मैच में दो विकेट, सेवेंटी नाइन विकेट मैच यहाँ पे खेले आईपीएल के, नाइन्टी फोर विकेट है, बहुत तगड़ी फॉर्म में भी चले। युजवेंद्र चहल चार विकेट पहले ही मैच में आते, आईपीएल में तो रिकॉर्ड देख ही लो आप लोग, एक सौ तैंतीस मैचों में एक सौ सत्तर विकेट निकाले, ठीक है। के एम आसिफ पहले मैच में भले विकेट नहीं मिल पाया, इससे पहले रिसेंट फॉर्म देखो इनका बहुत तगड़ा चल रहा। आईपीएल के चार मैच के लिए चार विकेट निकाले, लेकिन जनता इनको इग्नोर कर रही, किसी मैच में गेम चेंजर साबित हो सकता है। इससे पहले जो मैच मैचेस खेले थे वहाँ पर अच्छे विकेट इन्होंने निकाले, ठीक है।
अब यहाँ पे आज के जो हमारे आज के ट्रंप प्लेयर हैं, चार ट्रंप प्लेयर जिनके बारे में मैंने आपको स्टार्टिंग बताया, वो आप लोग देख सकते हो। जितेश शर्मा है, दस परसेंट सिलेक्शन, किसी मैच में फ्रेंड्स गेम चेंजर प्लेयर साबित हो सकते हैं। प्रभसिमरन सिंह, आपको रिकॉर्ड बता ही चुका हूँ, जबरदस्त है। इससे पहले जो सीरीज हुई थी वहाँ पे फ्रेंड्स एट्टी, सेवेंटी फोर पे नॉट आउट, ट्वेंटी थ्री पे नॉट आउट, सिक्सटी फाइव इस तरीके के इनिंग के लिए, ठीक है। दस परसेंट ओनली सिलेक्शन है। राहुल चहर इक्कीस percent selection, game changer player हो सकते हैं। नाथन एलिस रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है, आईपीएल का ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन विकेट टेकर गेंदबाज है, किसी मैच को पलटने की क्षमता रखते हैं। ये चार रहेंगे आज के हमारे ट्रम्प प्लेयर। आप स्मॉल लीग खेलो तो दो सबसे बेस्ट सीबीसी, यहाँ पे Jos Buttler, Sam Curran. Grand league खेलो सिकंदर रजा, भानुका राजपक्षा, युजवेंद्र चहल, ठीक है। ये ग्रैंड लीग के आपके कैप्टन हो जाएंगे। अब टीम अभी के लिए जो हमारे यहाँ पे बन के आई है, देखो मैंने संजू सैमसन को ड्रॉप किया, मुझे नहीं लग रहा इस मैच में कुछ खास बड़ा स्कोर करेंगे। ये मेरा प्रिडिक्शन है कि Sanju Samson under twenty under thirty जा सकते हैं, इसीलिए मैंने उनको टीम में नहीं पिक किया। Captain Buttler, vice captain Sam Curran, आप चाहो यहाँ पे तो शिखर धवन को भी वीसी कर सकते हो, या फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर अर्शदीप सिंह या फिर किसी बॉलर, स्पिन बॉलर को आप लोग वीसी कर सकते हो, क्योंकि पिच स्पिन को बहुत अच्छा सपोर्ट करता है, ठीक है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, पहली बार चैनल तक पहुंचे हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना। मैं मिलूंगा आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।